Hello and welcome to my channel. तो आज के इस लेक्चर में हम tertiary and quaternary fossil primates के बारे में स्टडी करेंगे। तो प्राइमेट्स हम जानते ही हैं कि मैमेलियन क्लास का एक ऑर्डर होता है। एंड यहाँ पे Tertiary और quaternary की क्या बात आ रही है और fossil primates क्या हैं, आइए जानते हैं। तो ऐसे सभी प्राइमेट्स जो कि हमारे पास्ट का हिस्सा हैं, वो सभी हमारे fossil primates कहलाएँगे। अब देखिए हमारा जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल है, जिसमें अर्थ के इवोल्यूशन से लेके अभी तक के डिफरेंट टाइम पीरियड्स को डिवाइड किया गया है in different eras, and then eras are further divided into periods and then periods are further sub divided into epochs. तो हमारे ये एराज हैं Proterozoic before six hundred million years ago, Paleozoic, Mesozoic और सीनोजोइक। तो हम आ, उसके बाद फिर बाकी पीरियड्स में डिवाइड किए गए हैं। पैलियो पैलियोजोइक को भी Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous, Permian. Mesozoic को ट्राइएसिक, जुरासिक और क्रिटेशियस। सीनोजोइक को Tertiary एंड quaternary पीरियड। तो हमें यहाँ बात क्या करनी है, tertiary and quaternary fossil primates, यानी कि इस टाइम पीरियड के दौरान जो भी हमारे प्राइमेट्स रहे होंगे पास्ट में, उनकी फॉसिल की स्टडी के बाद जो सामने आई हैं चीज़ें कि कौन-कौन से प्राइमेट्स थे, उनकी हमें स्टडी करनी है। तो यहाँ से हमें ध्यान रखना होगा, ये जो टाइम पीरियड था जब मीसोजोइक से सीनोजोइक में हम जा रहे थे, तो उस दौरान जो है, अ, हमारे डायनासॉर्स का एक्सटिंक्शन हुआ था। यहाँ पे हमारे रेप्टाइल्स जो थे वो प्रीडोमिनेंट थे और यहाँ से हमारे मैमल्स जो हैं वो प्रीडोमिनेंट हो जाएँगे। तो देखते हैं, on the basis of examination of fossil evidences it has been established that all the living primates have evolved and adaptively radiated from a common ancestor. ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि आज के जितने भी लिविंग प्राइमेट्स हैं वो कभी एक ही कॉमन एंसेस्टर के थ्रू ही बाद में अडेप्टिवली रेडिएट हो गए थे। Fossil primates क्या होते हैं? Paleontological record of evolutionary processes that occurred over the last 65 to 80 million years ago. तो अभी तक जितने भी हमें पैलेंटोलॉजी के थ्रू फॉसिल के एविडेंसेस मिले हैं, तो उस दौरान 65 से 80 million years ago, over last year जितने भी हमें fossils मिले उन सब की स्टडी और उतने जितने भी प्राइमेट्स मिले वो सब हमारे fossil primates में आ जाएँगे। फिर उसके बाद सीनोजोइक एरा हम देखें, सीनोजोइक एरा ये वाला जिसमें Tertiary एंड quaternary पीरियड है। This was the end of the age of dinosaurs and beginning of the age of mammals. तो जैसा कि मीजोजोइक में रेप्टाइल्स काफ़ी ज़्यादा प्रीडोमिनेंट थे, डायनासॉर्स उनका एंड होगा और beginning of the age of mammals होगा। और इस एरा में काफ़ी सिग्निफिकेंट क्लाइमेट और एंड टोपोग्राफिक चेंजेस हुए थे अर्थ पे, and utmost importance in relation uh, to primate origins and evolution. तो इसी समय जब इतने सारे चेंजेस हो रहे थे तो प्राइमेट का इवोल्यूशन और ओरिजिन के पर्सपेक्टिव से ये टाइम पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट है। During this era primates appeared and adaptively radiated into all the various species living today. इसी टाइम सीनोजोइक एरा के दौरान ही प्राइमेट्स अपीयर हुए थे और अडेप्टिवली रेडिएट होके आज हम जितने भी फॉर्म्स देख रहे हैं प्राइमेट के वो सारे अस्तित्व में आए। तो पैलियोसीन एपोक की अगर हम बात करें, जो सीनोजोइक का सबसे, अ, Tertiary पीरियड का सबसे पहला एपोक है, 65 मिलियन ईयर्स अगो, इस दौरान हमारे अर्लीस्ट प्राइमेट्स का इवोल्यूशन हुआ था, स्मॉल प्रोसीमियंस का, जो कि ट्री श्रूज को रिजेंबल करते थे। उसके बाद हमारा इओसीन एपोक में लेमर्स और टार्शियस का इवोल्यूशन हो गया था, जो कि पूरे नॉर्थ अमेरिका और parts of Europe and Asia में फैल चुके थे। फिर उसके बाद के पीरियड्स की अगर हम बात करें तो इन्हीं प्रोसीमियन फॉर्म से फिर हमारे प्लेटिराइन, अ, मंकीज़ का इवोल्यूशन हुआ। फिर ये प्लेटिराइन मंकीज़ जब ओल्ड वर्ल्ड में गए तो ओल्ड वर्ल्ड मंकीज़ यहाँ पे कैटेराइन मंकीज़, एप्स और मैन का इवोल्यूशन हो गया। बात करें सबसे पहले पैलियोसीन क्लाइमेट, अ, प्राइमेट्स की, जो कि हमारे यहाँ पे जियोलॉजिकल टाइम स्केल पे सबसे पहला टाइम पीरियड है, 65 टू 54 मिलियन ईयर्स अगो। तो इस दौरान there was warm climatic conditions with savanna and woodlands dominating North America and Europe. तो उस समय, अ, क्लाइमेट, क्लाइमेटिक कंडीशन जो थी वो वार्म थी, सवाना और वुडलैंड्स, अ, वाला हमारा फीचर्स था, टोपोग्राफिकल फीचर। लेट क्रिटेशियस के डिपॉजिट्स में हमें सिंगल लोअर मोलर टूथ मिलता है परगेटोरियस सिरा, सेराटॉप्स का। ठीक है, तो सबसे पहले हमें लेट क्रिटेशियस डिपॉजिट यानी कि मीसोजोइक एरा का जो सबसे लास्ट वाला पीरियड है, इस दौरान जब ये ख़त्म होने वाला था तब हमें, अ, उस समय टाइम पीरियड के हमें मोलर टूथ मिलता है परगेटोरियस सेराटॉप्स का। तो इसी Purgatorius ceratops plus other primitive primate जो हमें पैलियोसीन, अ, इपोक के दौरान मिले, उन सभी को एक अलग से इंफ्रा ऑर्डर में रखा गया, जिसको कहा गया प्लेसी, प्लेसीडिया फॉर्म्स। जैसे कि हमने प्राइमेट्स ऑर्डर को सब ऑर्डर में बांटा था ना, प्रोसिमी और एंथ्रोपॉइडी, तो उसी में एक और इंफ्रा ऑर्डर को ऐड किया गया प्लेसी, प्लेसिया डापी फॉर्म्स। इसमें तीन फैमिलीज़ को रखा गया, कार्पोलिस्टिडी, फिनाकोलोम्यूरिडी एंड प्लेसिया डेपिडी। साथ ही साथ जो प्लेसिडिया फॉर्म्स हैं इनका डेंटा फॉर्मूला 2133 था। Auditory bulla formed by petrosal portion of temporal bone. उसके बाद अगर हम इस पहले फैमिली की बात करें, जॉज एंड टीथ मिले। फिर दूसरे जो थे उन्होंने अर्लीस्ट प्राइमेट फॉर्म्स को बनाया, लेकिन इनके फॉसिल एविडेंसेस काफ़ी कम थे। जो लास्ट वाली हमारी फैमिली है प्लेसिया डेपिडी की, ये सबसे बेस्ट नोन है और इसी के कंप्लीट fossils कल हमें, अ, मिले हैं, बाकी पार्ट्स भी मिले हैं स्केल्टन के। तो इसका जो एक, अ, स्पीशीज़ है Plesiadapis, prominent archaic under Plesiadapiforms, तो इसका सबसे प्रोमिनेंट आर्केक है ये।
इसके कुछ फीचर्स की बात करें उससे पहले हम इसका फिगर देख लेते हैं। तो ये देखिए, ये परगेटोरियस है, इससे मिलता जुलता प्लेसियाडेपिस भी है, ये कुछ कुछ स्क्विरल को रिजेंबल कर रहा है। तो अब इसके अगर हम फीचर्स की बात करें, long tail and agile limbs, claws not nails, तो नेल्स इनमें नहीं थी। Rodent like teeth and jaws, eyes at the side of the head, long snout and no bony post post orbital bar. तो ये सारे इसके फीचर्स थे। फिर हमारा आ जाता है Eocene epoch. This epoch is represented by maximum warming during the Cenozoic era. सबसे मैक्सिमम वार्मिंग हो चुकी थी। Primates of this epoch euprimates. तो इस इपोक में जितने भी प्राइमेट्स हुए उनको हम ट्रू प्राइमेट्स कह सकते हैं। इसके पहले हमने आर्केक प्राइमेट्स कहा था, अब ट्रू प्राइमेट्स होंगे, रिजेंबल मॉडर्न डे प्राइमेट्स। तो आज के जो मॉडर्न डे प्राइमेट्स हैं उनको ये सारे रिजेंबल करेंगे। Presence of forwardly facing orbits, post orbital bar and opposable first toe and grasping hands and feet. तो ये सारे फीचर्स जो आज के प्राइमेट्स में हमें देखने को मिलते हैं, ये अब इओसीन प्राइमेट्स में जो ट्रू प्राइमेट्स डेवलप हुए थे उनमें भी देखने को मिले। दो मेजर फैमिलीज इस समय की डिवाइड किया गया है, अडापिडी और ओमोमाइडी। अडापिडी जो है वो लेमर लाइक हैं और इनका डिस्ट्रीब्यूशन है नॉर्थ अमेरिका, यूरोप, एशिया में। डेंटल फॉर्मूला है two one four three, projecting canines हैं इनके, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म है इनके डेंटल बनावट में, डाईअर्नल क्रीचर हैं और वर्टिकल क्लिंजर एंड लीपर हैं। ओमोमाइडी टार्सियर लाइक है, डेंटल फॉर्मूला two one three three, arboreal और नॉक्टर्नल है। इस फिगर में आप देख सकते हैं ये नोथाक्टस है जो कि अडापिडी फैमिली का मेंबर है। तो इस तरीके से दिखता था, जो मॉडर्न डे आज के जो लॉरिस और टार्शियस हैं उनसे काफ़ी मिलता जुलता था। उसके बाद जैसे कि दो फैमिलीज़ में हमने डिवाइड किया था, ये फर्दर सब फैमिलीज़ में डिवाइडेड है। एडापिडी की टू टू सब फैमिलीज़ हैं, नोथाक्टीनी एंड अडापिनी। इनकी ओमोमाइडी की तीन सब फैमिलीज़ हैं। ये जिस नॉक्थार्सेनी की अभी हमने आ, ये वाला क्रीचर देखा भी था। फिर फीचर्स क्या हैं इस क्रीचर के? Long muzzle, eye midway along skull, bony bar behind eye, thumb capable of grasping, nails not claws. ठीक है, नेल्स यहाँ से शुरू हो गई थी। Supple back, long slender flexible legs, big toe capable of grasping. ठीक है, टो में ग्रास्पिंग पावर आ चुकी थी। Very long tail for balancing. तो ये सारे फीचर्स थे जो कुछ कुछ प्रेजेंट डे प्राइमेट से मिलते जुलते हैं। उसके बाद बात आती है ओलिगोसीन प्राइमेट्स की। ओलिगोसीन एपोक स्टार्ट हो चुका था। तो Eocene Oligocene transition that happened 33.9 to 23 million years ago marked by continued modifications in the global geography, climate and primate habitat, the great break. ठीक है, तो ग्रेट ब्रेक इस पीरियड को कहा गया, काफ़ी ज़्यादा मॉडिफिकेशन हो रहा था। तो इस दौरान vast majority of mammals became extinct, काफ़ी ज़्यादा जो मैमल्स थे वो एक्सटिंक्ट हो चुके थे। Several euprimates became extinct in North America, Europe, but new primate taxa evolved in Asia, Africa and South America. तो नॉर्थ अमेरिका, यूरोप में कई सारे you primate जो थे वो भी एक्सटिंक्ट हो चुके थे, बट कई सारे नए टैक्सा इवॉल्व हुए हमारे एशिया, अफ्रीका और साउथ अमेरिका में। fossil primate जो हमें मिलते हैं लेट ओलिगोसीन पीरियड के, वो सारे ही एंथ्रोपॉइड्स सब ऑर्डर के हैं। तीन टैक्सोनॉमिक ग्रुप है हैप्लोराइनी सब ऑर्डर में जो इस पीरियड में हमें मिलते हैं, पैरापिथिसिडी, प्रो प्रोप्लायोपिथिसिडी एंड प्लेटीराइनी। तो ये हमें सारे मिलते हैं यहाँ पे। इस फिगर में आप देख सकते हैं किस तरीके से ये पैरापिथिसिड्स था, ओलिगोपिथिसीन्स, प्लेटीराइन्स, और इस तरीके से हमारा इवोल्यूशन हुआ। और इस समय में एक हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट जो फाइंड मिलता है fossil primates का, वो है इजिप्टोपिथीकस का। तो ये जो क्रीचर अब हम देखेंगे वो मंकीज़, एप्स और मॉडर्न मंकीज़ और एप्स को रिजेंबल करेंगे मेनली। तो बात करें पैरापिथिसिड्स की, तो स्मॉलेस्ट एंथ्रोपॉइड प्राइमेट इन्हें कहा गया। कातरानी, कातरानिया एक primates है जो जिनका हमें आ, देखने को मिलता है डिपॉजिट्स फायूम इजिप्ट डिपॉजिट्स में। डेंटल फॉर्मूला इनका टू वन थ्री थ्री है। Retain third premolar, sexually dimorphic canines. Post cranial anatomy more resemblance to new world monkeys. तो इनकी जो पोस्ट क्रेनियल एनाटॉमी है वो न्यू वर्ल्ड मंकीज़ को रिजेंबल करती है। और थर्ड प्रीमोलर भी इन्होंने रिटेन किया है। कैनाइंस में सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म हमें देखने को मिलती है। दूसरी इसकी सब फैमिली है Propliopithecidae, larger than the Parapithecids. ठीक है, इसमें एजियोपिथीकस लार्जेस्ट है। Both ape and monkey like traits. तो जैसा कि मैंने मैंने बताया कि एप्स और मंकीज दोनों के ही फीचर हमें इनमें देखने को मिलते हैं। Considered to be the ancestral of modern day gibbons. तो इन्हें आज के जो प्रेजेंट डे गिबन्स हैं इनका एंसेस्ट्रल फॉर्म माना गया है। उसके बाद बात करें मायोसीन प्लायोसीन primates की, तो प्लायोसीन के दौरान हमें primates के बहुत ज़्यादा एविडेंसेस नहीं मिलते, तो इसीलिए हम इन दोनों टाइम पीरियड को एक साथ स्टडी करेंगे। This period yielded fossil remains of various hominoid forms from Asia, Europe and Africa. तो अभी हमें इस पीरियड से होमिनॉइड फॉर्म मिलना शुरू हो जाएंगे जिसमें हमारे एप्स और ह्यूमंस शामिल हैं। In late Miocene the hominoid form spread from Spain, Dryopithecus east through Europe, Oreopithecus and Ouranopithecus to Pakistan, Sivapithecus across Tibetan Plateau to China, Lung Lufengpithecus and several species were left in Africa such as Kenyapithecus. तो हुआ क्या था यहाँ पे, proconsul एक फॉर्म है जो कि मंकी और एप दोनों को रिजेंबल करता है थोड़ा थोड़ा। उसी से हमारा तो हमारे इसी पीरियड के दौरान proconsul नाम का एक प्राइमेट्स है जिसकी हमें एविडेंसेस मिलते हैं और ये माना जाता है कि वो proconsul हमारा इवॉल्व होकर आया इजिप्टोपिथिकस से। ठीक है, तो उसने proconsul को इवॉल्व इवोल्यूशन हुआ हमारा इजिप्टोपिथिकस का। और ये जो प्रोकंसल्स था ये ऐसे फीचर्स दिखाता था जो पॉन्जिड और होमिनिड फीचर्स मिक्स थे। अब यही proconsul आगे चल के डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में स्प्रेड हो जाएगा, तो हम उसे अलग अलग नाम दे देंगे। जैसे अगर वो यूरोप में जाता है, जैसे कि स्पेन, तो dryopithecus और ओरियोपिथिकस और आनोपिथिकस, ये सारे नाम हैं। एशिया की तरफ जाता है तो sivapithecus और ramapithecus भी। साथ ही साथ चाइना में गया तो लुफेंगीपिथिकस, अफ्रीका में केन्यापिथिकस और proconsul हमारे दोनों थे अफ्रीका में। ये सब भी अलग अलग टाइम पीरियड के दौरान आए, हमें ये साथ में लिखा है, बट कुछ जो इनमें से हैं वो अर्ली मायोसीन के हैं जैसे कि proconsul, कुछ मिडिल मायोसीन के हैं जैसे कि dryopithecus और केन्यापिथिकस, और कुछ लेटर मायोसीन के हैं जैसे sivapithecus. तो ये सारे इवॉल्व होके आए अल्टीमेटली हमारे ओलिगोसीन primates के थ्रू। उसके बाद क्या होता है कि आगे चलकर इन्हीं को आ, हमारे एप्स और मैन का एंसेस्टर माना जाता है। ठीक है, तो यहीं से हमारी एप्स और मैन के एंसेस्ट्रल शुरुआत हुई। उसके बाद क्या है कि इनमें कई सारे प्राइमेट जो पाए गए हैं, हम थोड़ा थोड़ा उनको देख लेंगे डिटेल में, हम बाद में देखेंगे, अभी जो इसके बाद वाला यूनिट है उसमें देखेंगे। तो Pliopithecus, early Pliocene deposits of Europe, incomplete mandible and resembled gibbon and monkeys, तो ये इसके फीचर है। dryopithecus जो कि हमने देखा कि यूरोप में है, some teeth and jaw bone, Miocene and Pliocene deposits of Europe and Shivalik hills of India, ancestor of modern Pongidae members gorilla and chimpanzee, Y five pattern and molar. तो इसे गोरिल्ला एंड चिंपैंजी का एंसेस्टर माना गया, वाई फाइव पैटर्न देखने को मिलता है। Proconsul early Miocene deposits in Kenya, जैसे कि मैंने बताया कि proconsul सबसे पहले हमें लगता है कि इन सारे प्राइमेट्स का proconsul से शुरुआत हुई है, तो ये अर्ली मायोसीन डिपॉजिट में ही देखने को मिलता है केन्या में, अफ्रीका में। Significant variation in size and other traits, limb bone structure revealed that proconsul was not adapted to arboreal brachiation. उसके बाद ramapithecus हमें देखने को मिलता है, ये काफ़ी बाद में हमें मिलता है। Teeth and jaw specimen Shivalik hills in India and Fort Ternan in Kenya, discovered by Leakey. Two genera at that time, Miocene to early Pliocene, Ramapithecus, Dryopithecus. Ramapithecus represented initial step in the evolutionary divergence of human from common hominoid stock. तो ये माना जाता है कि जो ramapithecus है वो इनिशियल स्टेप था जब एप्स और ह्यूमन की जो एक साथ फैमिली थी वो अलग हुई आगे चल के। Ramapithecus canines and incisors smaller than molars, not so in dryopithecus. Also cusp pattern of dryopithecus lacking. तो ये सारे डिफरेंसेस थे दोनों में, जिसकी वजह से ramapithecus को ह्यूमंस का एंसेस्टर माना जा सकता है। Upper jaw is shortened and the palate is arched, more resemblance to man than to dryopithecus. तो ये सारी फीचर्स जो हैं वो मैन से ज़्यादा रिजेंबल करते हैं। Probably erect biped with hands free. और बाद में ये भी माना जाने लगा कि जो sivapithecus का हमें फॉसिल मिला हुआ था, ramapithecus उसका ही फीमेल वर्जन हो सकता है। तो ये भी फाइंड सामने आती हैं। उसके बाद ओरियोपिथीकस जो कि हमें इटली में मिला, regarded as cercopithecoid monkey. Later later क्या पाया गया, it is a hominid not a cercopithecoid monkey. Small size of teeth, absence of premolar and diastema, small canine, short and not so prognathous face and higher positioning of the mental uh, foramen. ठीक है, मैग्नम फोरामन, उसकी फोरामन मैग्नम की बात हो रही है यहाँ पे। तो ये सारे फीचर्स थे। उसके बाद आप यहाँ फिगर में देख सकते हैं, ये proconsul है, उसके बाद ये dryopithecus है और ये sivapithecus है। तो काफ़ी ज़्यादा ये एप्स और मंकीज़ के मिले जुले फीचर्स शो करते हैं। फिर हमारा लास्ट जो इसमें आता है प्लिस्टोसीन इपोक, आप इसमें देखिए यहाँ पे। अब ये हम लास्ट ही इपोक पढ़ रहे हैं क्योंकि होलोसीन तक मॉडर्न ह्यूमंस आ गए थे। तो Pleistocene epoch mark the beginning of the quaternary period. तो इस पीरियड से हमें ये भी देखने को मिलता है कि नया पीरियड स्टार्ट हो रहा था Tertiary के बाद quaternary पीरियड। जीनस इस दौरान कौन कौन से हमें पाए गए, ऑस्ट्रेलोपिथिकस और होमो। अब देखिए हमारा जो इवोल्यूशनरी सीक्वेंस कहता है वो ये कहता है कि हमने जो पढ़ा पीछे, जो पीछे वाले इपोक में हमें प्राइमेट्स मिले थे, जो sivapithecus, proconsul और ये सब मायोसीन प्लायोसीन में, उन्हीं के द्वारा आगे जो इवोल्यूशन हुआ ऑस्ट्रेलोपिथिकस का हुआ, और ऑस्ट्रेलोपिथिकस को भी आगे होमो का इवोल्यूशनरी पास्ट कहा जाता है। तो ये दोनों appear during Pliocene period, represent the first members of the family Hominidae. Evolution of man from ape like creature Australopithecus to Homo sapiens. तो ये माना जाता है कि मैन जो है वो एप लाइक क्रीचर यानी कि ऑस्ट्रेलोपिथिकस से इवॉल्व होकर आगे होमो सेपियंस बना। ये तीन फेज़ माने जाते हैं। पहले ऑस्ट्रेलोपिथिसिन यानी कि ऑस्ट्रेलोपिथिकस का फेज़ था, उसके बाद होमो इरेक्टस आया हमारा, फिर निएंडरथाल मैन का पीरियड आया, फिर उसके बाद लेट प्लिस्टोसीन डिपॉजिट आते आते हमें फॉसिल एविडेंसेस मिल जाते हैं कुछ कुछ मॉडर्न मैन के, क्रोमैग्नन, होमोसेपियंस के, ये सारे होमो के ग्रुप के हैं, क्रोमैग्नन, ग्रिमाल्डी और चांसलीट, इन सारे हमें प्राइमेट्स के फॉसिल एविडेंसेस मिलते हैं। उसके बाद इस फिगर में आप देख सकते हो ये ऑस्ट्रेलोपिथिकस है, ये भी काफ़ी कुछ एप से मिलता जुलता है, लेकिन हमें होमिनिड, होमिनिड फीचर्स भी मिलते हैं। फिर होमो इरेक्टस, जिसको टूल यूज़ करना अच्छे से आ गया था, ये निएंडरथाल मैन है। उसके बाद ये क्रोमैग्नन मैन है। तो इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में आपसे मिलती हूँ, तब तक आप, अ, वीडियो देखिए, अच्छे से सीखिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लग रहा है। और thank you.